ABPS NEWS.
नमस्कार, मैं शिल्पी त्रिपाठी एबीपीएस के खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आपका स्वागत करती हूं। आज हम बात करेंगे गांव के विकास और पंचायत को लेकर। हमारे साथ मौजूद हैं श्रावस्ती के बसपा विधायक मोहम्मद असलम जी। विधायक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपके चैनल के माध्यम से मैं आप सभी लोगों को धन्यवाद देता हूं। और जहां तक रही गांव की बात, मैं तो दो सौ नवासी भिनगा विधानसभा जनपद श्रावस्ती से आता हूं। पहली बार मैं बहुजन समाज पार्टी के टिकट से चुनाव जीता हूं। इससे पहले भी मैं तीन चुनाव लड़ा हूं, लेकिन इतने कम वोट से मैं चुनाव हारा हूं। लेकिन मैं संघर्ष करता रहा और अंत में ऊपर वाले ने हमको इस 2017 के चुनाव में हमको कामयाबी हासिल कराई। मैं आपके चैनल के माध्यम से अपने विधानसभा क्षेत्र की जनता को मैं धन्यवाद देता हूं। और जहां तक रही विकास की बात, मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहता हूं। पिछली अगस्त 2017 को, 14 अगस्त को हमारे यहाँ बाढ़ आई थी।
विधायक जी, ये बताइए कि वर्तमान समय में जो गांव की स्थितियां हैं उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
उसी गांव की स्थिति के विषय में मैं आपको बताना चाहता हूं कि 14 अगस्त 2017 को बाढ़ आई थी, पुलिस डैमेज हो गया था। एचडीपीएल कंपनी ने फोर लाइन सड़क बनाई थी। वो पुल टूट जाने के बाद अभी तक मैं कई बार माननीय मुख्यमंत्री जी से मिला, केशव प्रसाद मौर्य जी से, उप मुख्यमंत्री से मिला, लेकिन अभी तक उस पुल को अभी तक बन नहीं पाया है। आने वाले चार पाँच महीने में फिर बरसात आने वाला है। ऐसी स्थिति में हम लोगों की स्थिति बड़ी दयनीय हो जाएगी और हम लोग जिले से डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। और गांव का विकास जो एक दावा कर रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी, वो मैं समझता हूं कि एकदम बिल्कुल खोखला है। अभी तक उन्होंने एक करोड़ रुपए भी पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट को नहीं दिया है जिससे गांव का विकास हो। हाँ, शौचालय जरूर बन रहे हैं। शौचालय की मैं तारीफ करना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि लोगों के गांव में शौचालय बन रहे हैं। स्वच्छ अभियान के अंतर्गत जो उनको करना है वो थोड़ा बहुत काम चल रहा है। और जहाँ तक कि सड़कों की बात है, जो गांव की सड़कें मेन रोड से जोड़ने की बात है या पुल बनने की बात है, पिछली बार जो बरसात आई उसमें सड़कें सब डैमेज हो गई। ना तो अभी तक सड़कें बनी हैं, ना गड्ढा आपका युक्त हुआ है, ना गड्ढे को भरा गया है। और अभी कुछ दो तीन महीने में ऐसी संभावना भी नहीं पाई जाती है कि गांव की जब सड़कें और पुलिया जब नहीं सही होंगी तो विकास कहां से संभव है। हम तो जिस जनपद से आते हैं और जिस विधानसभा से आते हैं, एक भी इंडस्ट्री नहीं है।
और ताज्जुब की बात है कि पूरे भारतवर्ष में एक ऐसा जनपद है जो रेल लाइन को छूता नहीं है, रेल की लाइन की पटरी तक हमारी जनपद में नहीं है। मैंने आज भी कई बार मंत्री जी से भी कहा, आपके ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर से भी आप रिक्वेस्ट किया, मैंने निवेदन किया कि हमारे यहाँ रेलवे लाइन नहीं है तो कम से कम रोडवेज बस अड्डा जो 2016 में मुलायम सिंह की अखिलेश सिंह की सरकार ने बनवाया था, कम से कम उसी को चालू कर दीजिए। और अगर नहीं चालू कर सकते हैं तो कम से कम उसमें इतनी बसें दे दीजिए कि लोग गांव से लेकर के दिल्ली की सफ़र और गांव से लेकर के भिनगा विधानसभा से लेकर के कानपुर तक या भिनगा विधानसभा से लेकर के लखीमपुर तक या भिनगा विधानसभा से लेकर के गोरखपुर तक, ये कम से कम इतनी बसें दे दीजिए जिससे कि वहाँ के लोगों को यात्रा की सुविधा हो। कल मैंने परसों जब मैंने क्वेश्चन उठाया माननीय स्वास्थ्य मंत्री जी से, मैंने कहा मेरी एज 40 हो या 45 हो या 100 कुछ हो, लेकिन 45 सालों में मैंने एक भी गायनाकोलॉजिस्ट और एक भी एमएस, एक भी एमडी मैंने अपने ज़िले में नहीं देखा है। गायनाकोलॉजिस्ट न होने की वजह से मैं आपके चैनल के माध्यम से ये ज़रूर बताना चाहता हूँ उत्तर प्रदेश सरकार को कि हमारे यहाँ जब माँ बच्चे को जन्म देती है और ऐसी स्थिति में जब गायनाकोलॉजिस्ट या लेडी डॉक्टर नहीं होती है तो वह झोला छाप डॉक्टरों की शरण में जाती हैं और जब झोला छाप डॉक्टरों के पास जाती हैं तो उनको जान अपनी गंवाने के सिवा कुछ नहीं मिलता है। अगर गायनाकोलॉजिस्ट होती तो शायद इतनी बड़ी मौतें हमारे जनपद, हमारे श्रावस्ती या हमारे भिनगा विधानसभा में न होती। तो उन्होंने परसों के विधानसभा में कहा, मैंने उनसे एक निवेदन किया कि जब तक आप डॉक्टर नहीं दे सकते हो तो बगल में हमारा 35 किलोमीटर बहराइच है, 35 किलोमीटर बहराइच से ही हफ्ते में दो दिन के लिए डॉक्टर की पोस्टिंग कर दीजिए कि हफ्ते में दो दिन जा कर के एक एमडी, एक एमएस या आपके गायनाकोलॉजिस्ट डॉक्टर जा कर के उन महिलाओं को देख ले, उन दर्द को देख ले, उन पीड़ा को देखे जिससे हजारों या सैकड़ों औरतें जो जान अपनी गंवा देती है। ऐसी स्थिति में हमारा जिला बहुत पिछड़ा है। मैं आपके चैनल के माध्यम से माननीय योगी जी को इतना जरूर कहना चाहता हूँ कि उस जनपद को जो एक पिछड़ा जनपद है और जिस विधानसभा से मैं आता हूँ, आपके चैनल के माध्यम से ये भी कहना चाहता हूँ कि हमारा जो विधानसभा है वो फॉरेस्ट से जुड़ा हुआ है। हर हफ्ते वहाँ पर जो तेंदुआ या बाघ है वो बच्चों को उठा ले जाते हैं। मैंने उनसे निवेदन किया कि कम से कम नहीं कुछ कर सकते हो तो तार के बाड़ लगा दीजिए जिससे कि बच्चों की नुकसान ना हो। बच्चों को उठा ले जाते हैं, दो साल तीन साल के बच्चे को गोद की माँ की गोद से ले जाते हैं। तो समझिए उस माँ के दर्द या उस माँ की जो जिसने पैदा किया, जिसने पाला पोसा है, उसके दर्द को एक आप लोग महसूस कर सकते हैं। तो आपके चैनल के माध्यम से मैं माननीय योगी जी से चाहूँगा कि जनपद श्रावस्ती के भिनगा विधानसभा को और दोनों विधानसभा को उनको ज़रूर देखना चाहिए और जो विकास नहीं हुआ है उस विकास को उनको करना चाहिए।
विधायक जी, ये बताइए कि अपने विधानसभा के क्षेत्र के अंतर्गत क्या क्या विकास किए हैं?
मैंने अभी 10 या 11 महीना हो रहा है, मुझको अभी तक उत्तर प्रदेश की सरकार की तरफ से डेढ़ करोड़ रुपए मिला हुआ है, जिस पर मैंने नौ गांव को चिन्हित किया है, जिसमें हरिहरपुर के गांव को मैंने लिया है सलावतपुरवा, अकबरपुर और सिरसिया के गांव, सिरसिया ब्लॉक के गांव को मैंने एक गड़रा सिटकावा है और कटकुइया है ऐसे, और एक हेमपुर गए गांव के बढ़ावा गांव में वहाँ इंटरलॉकिंग लगाने का काम किया। हमको पिछले वर्ष में दो ट्यूबवेल मिले थे, जिसको मैंने एक कटकुइया गांव को दिया और एक पिपराहवा जो गांव मिला हुआ है, जो शेड्यूल्ड ट्राइब से लगा हुआ गांव है, जहां पर थारू जनजाति के लोग रहते हैं। और उसके बाद दो ट्यूबवेल मुझको और मिला, जो मैंने भचकाही और सिटकावा गांव को दिया है। जबकि मैं माननीय मुख्यमंत्री से बार बार कहता हूं कि हमारे यहाँ सिंचाई की सुविधा नहीं है और सिंचाई की सुविधा न होने की वजह से हमारे सिरसिया ब्लॉक में आसिंचित जगह है, वहाँ पर ट्यूबवेल हमको दे दीजिए। पचास ट्यूबवेल की मैंने मांग किया, लेकिन उन्होंने अभी तक मुझे एक भी ट्यूबवेल नहीं दिया है, जिससे वहाँ के सिरसिया ब्लॉक के लोग और हरिहरपुर और जमुनाहा ब्लॉक के लोग सिंच आसिंचित हैं, उनकी फसलों जितनी पैदावार होनी चाहिए वो नहीं हो पाती हैं। मैं आपके चैनल के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री से ये अनुरोध करना चाहूँगा कि कम से कम आपके चैनल के माध्यम से अगर वो मेरी आवाज़ को सुन रहे हो तो जनपद श्रावस्ती और भिंगा विधानसभा जो पहाड़ी इलाका है, 21 किलोमीटर के बाद नेपाल बॉर्डर शुरू हो जाता है, कम से कम वहाँ 50 ट्यूबवेल तो दे ही दें, जिससे लोग अपनी खेतों की सिंचाई कर लें और अपने खेतों को जब संवारेंगे तो लोग खुशहाल होंगे, गरीब खुशहाल होगा तो किसान खुशहाल होगा, तो निश्चित है कि जनपद आगे प्रोग्रेस करेगा।
विधायक जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये तो थे श्रावस्ती के बसपा विधायक मोहम्मद असलम जी, जिन्होंने बड़ी सही से हमारे सवालों के जवाब दिए। आगे भी हम अन्य जनप्रतिनिधियों से आपकी मुलाकात करवाते रहेंगे। तब तक के लिए शिल्पी को दिए इजाजत। नमस्कार।